हर हर महादेव। अध्याय चौबीस। देवताओं ने भगवान सदाशिव की प्रार्थना करते हुए कहा, हे बाबा भोलेनाथ, आपके महान तेज और महिमा का वर्णन कैसे करें? आपने कृपा करके शबरी को मुक्त किया और सुमना को भी परम पद दिया। आपकी सेवा करके अनेक पापी आपके लोक को प्राप्त हुए। आप परब्रह्म, परमेश्वर और सबके स्वामी हैं। उत्पत्ति, स्थिति और प्रलय यह तीनों काम आपके वश में हैं। आप ही हम सब के रक्षक हैं। जड़ और चेतन की बातों को आप भली भांति जानते हैं। संसार में ऐसी कोई चीज़ है ही नहीं जो आपसे अलग हो। यह पूरा संसार एक पेड़ के समान है। उस पेड़ का एक अंकुर, दो फल, तीन मूल और चार रस होते हैं। आप स्वयं ही आकाश हैं और स्वयं ही पृथ्वी हैं। निकट और दूरी सब में आप ही हैं। हे भगवान, माया के वशीभूत रहने के कारण साधारण लोग आपको जान नहीं पाते, लेकिन जो लोग आपके भक्त हैं, वो पूरे संसार को शिव में ही देखते हैं। आपका रूप निर्गुण है, लेकिन भक्तों पर कृपा करके आप सगुण भी बन जाते हैं। बहुत से लोग आपकी चरण रूपी नौका का सहारा लेकर संसार सागर से पार चले जाते हैं। आपकी भक्त के बिना आवागमन से तो छुटकारा मिल नहीं सकता। आपके भक्त आवागमन से सहज ही छूट जाते हैं और वो हमेशा निर्भय होकर आपके चरणों में सेवा करते रहते हैं। भगवान, आप उत्पत्ति के समय ब्रह्म, पालन के समय विष्णु जी और प्रलय के समय हर का रूप धारण कर लेते हैं। वेद, कर्म, जप, तप, योग और ध्यान से आपको पाया जा सकता है। यदि आप सगुण रूप धारण नहीं करते तो हम लोगों को सहज ही मोक्ष पद कैसे मिलता? आपका नाम और गुण अनंत हैं और उनका वर्णन करने की सामर्थ्य किसी में नहीं है। हम में आपके समान बुद्धि कहाँ से आएगी? आपकी महिमा अपार है। हे नाथ, आप हमारे कामों को पूरा करते हैं। आप देवताओं के स्वामी, संपूर्ण सृष्टि के इंद्र, शुभ मार्ग पर स्थित करने वाले, संपूर्ण सृष्टि के कारण रूप, अविनाशी, अनादि और अप्रमेय हैं। आपका शरीर विद्या और बुद्धि से परिपूर्ण है। हे भगवान, आपका पवित्र रूप भक्तों के मन में वास करता है, इसलिए वे कुसंगति और काम क्रोध आदि को त्याग कर आपकी सेवा में लगे रहते हैं। आप पूर्ण ब्रह्म, आनंद के निधान, दुख नाशक अत्यंत कृपालु हैं। आप इच्छा रहित, अद्वितीय, निरीह और परब्रह्म हैं।
आपने ही सबसे पहले शरीर धारण किया है। आपके अवतार हमारे मनोरथों को पूरा करने के लिए ही होते हैं। आपके उन अवतारों की महिमा अपार है और अप्रमेय है। हम लोगों का मन आपकी महिमा को कहाँ तक जान सकता है? जो लोग मन लगाकर आपके गुणों को सुनते हैं, उनका ध्यान धरते हैं, उन्हीं पर आप अपनी कृपा दिखाते हैं। बहुत से लोग तो धर्म मार्ग को भी त्याग कर केवल आपसे ही स्नेह रखते हैं और अपनी भक्ति पर दृढ़ रहने के कारण आपको पा भी लेते हैं। वो केवल आपका गुणगान करते हैं और किसी सांसारी वस्तु से अपना कोई प्रयोजन नहीं रखते। आपको भी अपने भक्त बहुत प्यारे हैं। आप उन्हीं के लिए प्रकट होते हैं और उनकी हर अभिलाषा पूरी करते हैं। इस तरह की प्रार्थना करके सभी देवता चुप हो गए। हे नारद, उस समय शिव जी अत्यंत प्रसन्न होकर हम लोगों से कहने लगे, हे देवताओं, तुम सब लोग यहाँ किस लिए आए हो? हमें ऐसा लगता है कि तुम लोग बहुत चिंतित हो, इसलिए जो भी बात हो, उसे हमें निसंकोच बताओ। यह सुनकर मैंने और विष्णु जी ने कहा, प्रभु, हम लोगों के धन्य भाग्य हैं जो आपने हम पर कृपा की। संसार में वही लोग पूर्णात्मा हैं जिनके ऊपर आप अनुग्रह करते हैं। स्वामी, आपकी महिमा महान है। आप हर प्राणी के शरीर में निवास करते हैं। आपकी कलाएँ असंख्य हैं और आप अपने भक्तों को दुखी देखकर उन्हें अत्यंत आनंद दे देते हैं। इतना कहकर मैं और विष्णु जी भी चुप हो गए।